सेवा क्षेत्र, सर्विस सेक्टर। विगत वर्षों की तुलना में वर्तमान में सेवा क्षेत्र का महत्व काफ़ी बढ़ गया है। सकल घरेलू उत्पाद में भी इस क्षेत्र के महत्व को समझना आवश्यक है। सेवा क्षेत्र में नई तकनीक आ जाने से अनेक नवीन सेवाओं का प्रादुर्भाव हुआ है। मोबाइल, कंप्यूटर एवं इंटरनेट सेवा के आने से किसी भी विषय पर जानकारी प्राप्त करना, सूचनाओं का आदान प्रदान करना पहले की तुलना में बहुत ही कम समय में सुलभ हो सका है। सेवा क्षेत्र एवं रोजगार। वर्ष उन्नीस सौ पचास इक्यावन के सकल घरेलू उत्पाद में सेवा क्षेत्र का योगदान लगभग 30 प्रतिशत था, जो कि वर्ष 2009-10 में बढ़कर संतावन प्रतिशत हो गया। रोजगार में सेवा क्षेत्र की हिस्सेदारी उन्हीं वर्षों में क्रमशः 17 एवं 25 प्रतिशत थी। वर्ष उन्नीस सौ पचास इक्यावन की तुलना में वर्ष 2009-10 में सेवा क्षेत्र में हुए परिवर्तन को हम एक दंड आरेख से समझ सकते हैं। सकल घरेलू उत्पाद में सेवा क्षेत्र एवं रोजगार की भागीदारी। सेवा कार्य एवं उसके उप क्षेत्र। सेवा क्षेत्र में बदलाव अपेक्षा अनुरूप नहीं है, क्योंकि जैसे जैसे सकल घरेलू उत्पाद में वृद्धि हुई है, उसी अनुपात में रोजगार के अवसरों में वृद्धि नहीं हुई। लोगों को अपेक्षा थी कि रोजगार के अधिक अवसर मिले, पर वे बदलाव साथ साथ नहीं चल पाए जिसकी उम्मीद कर रहे थे। ऐसा क्यों? इसे समझने के लिए सेवा क्षेत्र के उप क्षेत्रों को देखते हैं। सेवा कार्य के अंतर्गत बहुत से कार्य आते हैं, जिन्हें हम तीन भागों में विभाजित कर सकते हैं। पहला, व्यापार, होटल एवं रेस्तरां, रेस्टोरेंट, परिवहन, भंडार और संचार। दूसरा, बैंकिंग, बीमा एवं स्थायी संपदा। तीसरा, सामुदायिक, सामाजिक एवं निजी सेवाएं। पहला, व्यापार, होटल एवं रेस्तरां तथा परिवहन, भंडार एवं संचार। सकल घरेलू उत्पाद एवं रोजगार में व्यापार, होटल एवं रेस्तरां, परिवहन, भंडार और संचार उप क्षेत्रों का सबसे अधिक योगदान है। इसके अंतर्गत किसी वस्तु का क्रय विक्रय करना, जैसे कपड़े की खरीदी एवं बिक्री, नाश्ते एवं भोजन से संबंधित वस्तुओं का विक्रय, ठहरने के लिए लॉज की सेवा आदि शामिल है। परिवहन, भंडार और संचार भी सेवा क्षेत्र के उप क्षेत्र का अहम हिस्सा है। परिवहन के अंतर्गत वायु, रेल, सड़क एवं जल परिवहन सम्मिलित है। इसमें किसी भी वस्तु या व्यक्ति को एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाने का कार्य किया जाता है।
इस उपक्षेत्र के अंतर्गत छोटे छोटे होटल, मिटाडोर, टेंपो, परिवहन सेवाएँ तथा साग सब्ज़ी बेचने वाली दुकानें, पान ठेले व स्वरोजगार आदि आते हैं। इस उपक्षेत्र में लोगों को लगातार रोज़गार प्राप्त नहीं हो पाता, जैसे रिक्शा, मिटाडोर, ट्रैक्टर आदि छोटी परिवहन सेवा में लोग कार्य पर लगे हुए दिखाई देते हैं, परंतु इन्हें हमेशा काम नहीं मिलता। यहाँ कई कार्य ऐसे हैं जिसमें बहुत से लोग लगे हुए हैं, परंतु उन्हें कम वेतन मिलता है। इस उपक्षेत्र में कार्य करने वाले अधिकांश लोग असंगठित क्षेत्रों से होते हैं। भंडारण कृषि एवं उद्योग के लिए महत्वपूर्ण है। कृषि में भंडारण के अभाव में बहुत सारी वस्तुएँ उपभोग किए बिना नष्ट हो जाती हैं, जिससे आर्थिक क्षति होती है। संचार के अंतर्गत रेडियो, टेलीविज़न, मोबाइल, इंटरनेट एवं पत्र पत्रिकाएँ आदि शामिल हैं। यह क्षेत्र सबसे तेज रफ्तार से बढ़ता हुआ उपक्षेत्र है। हमारे देश में मोबाइल की सेवा लेने वालों की संख्या 75 से 80 प्रतिशत और इंटरनेट उपयोग करने वालों की संख्या लगभग 20 प्रतिशत है। उदाहरण के लिए गाँव का दुकानदार अपने कारोबार को मोबाइल के माध्यम से चलाता है। वह शहर के दुकानों का प्रचलित मूल्य पता कर अपनी दुकानों के लिए अपेक्षाकृत सस्ते मूल्य पर खरीदारी करता है। संचार के इस साधन से उसे उचित मूल्य पर सामग्री प्राप्त हो जाती है। इस तरह से उसके धन एवं समय की बचत होती है। दूसरा, बैंकिंग, बीमा एवं स्थायी संपदा। इस क्षेत्र की सकल घरेलू उत्पाद में महत्वपूर्ण हिस्सेदारी है। इन सेवाओं के अंतर्गत बैंकों, डाकघर, गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियाँ, जीवन बीमा, साधारण बीमा, फ़सल वाहन आदि और अचल संपत्ति कंपनियों आदि की सेवाएँ सम्मिलित हैं। यह क्षेत्र सबसे तेज गति से बढ़ती हुई सेवाओं की श्रेणी में आता है। इसमें काम करने वाले लोग उच्च प्रशिक्षित कर्मचारी हैं और आधुनिक तकनीक का भरपूर इस्तेमाल करते हैं। इस कारण केवल दो प्रतिशत लोगों को इस उपक्षेत्र में रोज़गार उपलब्ध है, परंतु इनका उत्पादन में सहयोग सत्रह प्रतिशत है। इस क्षेत्र से बहुत कम लोगों का रोज़गार में योगदान है, परंतु उत्पादन में वृद्धि अधिक है। तीसरा, सामुदायिक, सामाजिक एवं निजी सेवाएँ। लोक प्रशासन, रक्षा, शिक्षा, स्वास्थ्य तथा व्यक्तिगत सेवाएँ जैसे कपड़े सिलना, सैलून का काम एवं सफ़ाई आदि की सेवाएँ इसके अंतर्गत आती हैं। सरकारी नौकरियाँ भी इसी क्षेत्र में आती हैं।